नमस्ते आदाब और वेलकम तो रसवाईग और यूटीब चैनल मैं हूँ विक्की और आज हम बनाने जा रहे हैं मेति की सबजी वैसे तो मेथी के पत्ते और मेथी के जो सीड्स है उनमें नूट्रिशन कंटेंट बहुत ज्यादा होता है और उसमें जो विटामिन्स और मिनरल्स की मात्रा है वो कई ज्यादा होती है as compared to other pulses और इसमें medicinal value भी बहुत ज़्यादा है इसका उल्लेक जो है वो आयूरवेदा में भी किया गया है इसके लिए मेथी का उपयोग जो है वो सद्यों से हुआ चला आ रहा है और मेथी में एक property और भी है कि वो blood flow को अच्छी तरह से increase करके इसमें जो kidney है उसके filtration process को भी ज़्यादा अच्छी तरह से मदद करती है इसलिए मेथी खाना बहुत आवश्यत है और स्वास्त के लिए बहुत ज़रूरी है इसके लिए लगने वाली सामगरी प्रूद इस प्रकार है यह है मेथी के पत्ते और इसे हमने अच्छी तरह से साफ करके जो उपरी हिस्सा है उसको इलिया है कटा हुआ प्याज कांदा स्वादानुसार नमक रिफाइंड तेल यह हमने मिर्ची और लसुन को छोटे-छोटे तुकडे करके काट कर लिया है इसको बनाने के लिए करीब-करीब पाच से दस मिनिट का आउदी लगता है सबसे पहले हम एक पैन में तेल गरम करके लेंगे दो से तीन चमच तेल लीजिए उसमें कटा हुआ प्यास डालिए और प्यास को लाल होने तक अच्छी तरह से तेल में पका लीजिए जो हमने काटी हुई मिर्ची और लसुन लिया है वो डाल दीजिए इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए ताकि मसाले का टेस्ट आए पर उसमें जो हमने काटी हुई मेथी ती उसको हम उसमें डाल लेंगे और अच्छी तरह से दो से तीन मिनिट के लिए मिक्स कर लेंगे ताकि वो जो मसाला जो है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए मेथी के इस वाद के अंदर और याद रखिए कि मेथी जो है उसे काटने से पहले दोईए ताकि उसमें का जो विटामिन कंटेंट है वो कमना हो जाए दोने के बाद मेती की सबजी अब तायर हो चुकी है और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राब कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल फ्री है धन्यवाद